Hello everyone, welcome back to Himachal success book. आज हम डिस्कस करेंगे जून 2022 के Giriraj newspaper के हिमाचल प्रदेश के current affairs. देखिए, जून मंथ में जो Giriraj newspaper है वो 5 बार पब्लिश होगा। तो ये जो हम डिस्कशन कर रहे हैं ये पहले पब्लिकेशन की डिस्कशन कर रहे हैं, तो ये हमारा Part 1 रहेगा इस डिस्कशन का। इसके अलावा अगर आपको इस सेशन की PDF चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इस सेशन की PDF प्राप्त कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं discussion. First question is, from which year the use of plastic bags has been completely banned in Himachal Pradesh by implementing the Plastic and Other Non-Biodegradable Waste Control Act 1995? Himachal Pradesh में प्लास्टिक और अन्य जीव अनाशित कूड़ा कचरा नियंत्रण अधिनियम 1995 लागू कर किस वर्ष से प्लास्टिक थैलों के उपयोग पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया गया है? तो ये लगाया गया है वर्ष 2009 से। तो हिमाचल प्रदेश में प्लास्टिक और अन्य जीव अनाशित कूड़ा कचरा नियंत्रण अधिनियम 1995 लागू कर प्रदेश में वर्ष 2009 से प्लास्टिक थैलों के उपयोग पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया गया है। और इस पहल के परिणाम स्वरूप हिमाचल प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जहां पर कि प्लास्टिक एवं पॉलीथीन पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया गया है। और ये जो प्लास्टिक और पॉलीथीन है इसका उपयोग जो है सड़कों के निर्माण के लिए भी किया जा रहा है। How many outstanding farmers were honored for their various products during the Kisan Mela organized by the Agriculture Department at Julad Shahpur? कृषि विभाग द्वारा शाहपुर के जुलाड़ में आयोजित किसान मेले के दौरान कितने उत्कृष्ट किसानों के उनके विभिन्न उत्पादों के लिए सम्मानित किया गया है? तो 25 किसानों को सम्मानित किया गया उनके अलग-अलग उत्पादों के लिए, और ये 25 उत्कृष्ट किसान थे जिन्हें सम्मानित किया गया। और इन्हें सम्मानित किया गया कांगड़ा के शाहपुर के जुलाड़ में एक किसान मेले का आयोजन किया गया था, वहां पर इन्हें सम्मानित किया गया है। Which king built the Tarna Mata temple in Mandi city during his reign? Mandi शहर में स्थित टारना माता मंदिर का निर्माण किस राजा ने अपने शासनकाल में करवाया था? ये करवाया गया था श्याम सेन के द्वारा। तो मंडी शहर में स्थित है एक मंदिर जिसका नाम है टारना माता मंदिर, और मंडी शहर के समीप ही एक पहाड़ी है, वहाँ पर इसे बनवाया गया है। और इस मंदिर को राजा श्याम सेन ने अपने शासनकाल के दौरान बनवाया था। और मंदिर को बनवाने और माता के बारे में एक लोक कथा है जिसके बारे में हम आगे डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले मैप में देखते हैं, ये पुरानी रियासतों का मैप है सारा का सारा, और यहाँ पर जो है मंडी रियासत थी और ये हमारी सुकेत रियासत थी। और उस समय की बात है जब टारना माता का मंदिर बनवाया गया था तो उस समय मंडी रियासत के राजा थे राजा श्याम सेन और सुकेत रियासत के राजा थे राजा जीत सेन। तो मंडी रियासत के राजा जो थे वो थे राजा श्याम सेन और सुकेत रियासत के राजा थे राजा जीत सेन। इन दोनों के बीच में एक दूसरे को कमज़ोर दिखलाने के लिए काफ़ी बार युद्ध होता रहता था। और अधिकांश युद्ध जो था वो मंडी और सुकेत के बीच में एक क्षेत्र है बल घाटी, बल क्षेत्र, जो कि काफ़ी उपजाऊ और समतल है, उसके लिए युद्ध होता था। दोनों ही अपने अधिकार में इस क्षेत्र को लाना चाहते थे। अगर हम मैप में देखें, ये हमारी मंडी रियासत है और सुकेत रियासत यहाँ पर है, और जो बीच का एरिया जो है ये है हमारा बल क्षेत्र। बल क्षेत्र, बल वैली वही वैली है जहाँ पर कि नागचला में ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बनाया जाएगा। और काफ़ी किसान जो हैं इसका विरोध कर रहे हैं क्योंकि ये काफ़ी उपजाऊ भूमि है, इसके लिए इसी का विरोध किया जा रहा है।
तो बल वैली को, बल क्षेत्र को अपने अधिकार में लाने के लिए दोनों ही राजाओं के बीच में काफ़ी बार युद्ध होता रहता था। इसके अलावा जो मंडी के राजा श्याम सेन थे वो काले रंग के व्यक्ति थे और जो सुकेत के राजा थे जीत सेन, वो इनसे काफ़ी घृणा भी करते थे और ये काले रंग के थे, इसीलिए जो राजा जीत सेन थे सुकेत के राजा, वो मंडी के राजा श्याम सेन को ठीकरनाथ कहते थे। एक बार की बात है, राजा श्याम सेन ने अपने एक अधिकारी को सुकेत के राजा राजा जीत सेन के पास एक पत्र लेके भेजा। पत्र किस लिए भेजा था? क्योंकि दोनों के बीच में चुंगी वसूली को लेकर एक विवाद चला हुआ था और इसी के समाधान को लेकर एक पत्र लिखा गया। और जब राजा श्याम सेन का अधिकारी सुकेत दरबार में पहुंचा तो वहां पर काफ़ी दरबारी भी थे, काफ़ी वजीर भी थे, काफ़ी अधिकारी भी थे। तो उस समय सुकेत के राजा जीत सेन ने राजा श्याम सेन पर एक कटाक्ष कसा और कटाक्ष कसते हुए ये कहा कि ठीकरनाथ का क्या हालचाल है। इसके अलावा ये भी कहा कि आजकल ठीकरनाथ क्या कर रहा है। तो ये बात सुन के जो राजा श्याम सेन का अधिकारी था उसे काफ़ी गुस्सा आया और उसने गुस्से में ये कह दिया कि ठीकरनाथ बहुत लाल है और चना भूनने की तैयारी में बैठा हुआ है। इसका मतलब ये है कि ठीकरनाथ काफ़ी क्रोधित है और वो राजा जीत सेन को मसलने के लिए काफ़ी उत्सुक बैठा हुआ है। और ये बात सुन के ही राजा जीत सेन ने उस अधिकारी को अपने दरबार से भी निकाल दिया और सुकेत रियासत से जाने के लिए भी कह दिया। और जब वो अधिकारी वहाँ से जा रहा था तो जीत सेन ने यह भी कहा कि हम ठीकरनाथ की परवाह नहीं करते हैं। ये सारा का सारा जो वृत्तांत था अधिकारी ने मंडी पहुंचकर राजा श्याम सेन को सुनाया और जब राजा श्याम सेन ने ये बात सुनी तो उन्हें काफ़ी गुस्सा आया। तो राजा श्याम सेन ने युद्ध का ऐलान कर दिया। तो राजा श्याम श्याम सेन ने जब युद्ध का ऐलान किया, लेकिन वो युद्ध नहीं करना चाहते थे, लेकिन उनका राजा जीत सेन का घमंड तोड़ने के लिए ही युद्ध का ऐलान किया गया। और युद्ध पर जाने से पहले राजा श्याम सेन ने काली माता से प्रार्थना की कि अगर इस युद्ध में मुझे विजय मिलती है तो वह माता श्यामा काली के लिए पहाड़ी पर एक मंदिर बनवाएंगे। इसके अलावा जो मंडी रियासत के राजा श्याम सेन थे उनके पास कम सैनिक थे और युद्ध सामग्री भी कम थी, लेकिन जो सुकेत के राजा जीत सेन थे उनके पास अधिक सैनिक थे और युद्ध की सामग्री भी अधिक थी। लेकिन माता की अपार कृपा के कारण जो मंडी के राजा श्याम सेन थे उनकी युद्ध में विजय हुई। और बल वैली में ही, बल घाटी में ही गांव है लोहारा गांव, वहाँ पर एक किला है, वहाँ पर राजा जीत सेन ने अपनी हार को मान लिया। इसके बाद जब मंडी के राजा युद्ध जीत कर वापस आए तो उन्होंने वचनानुसार मंडी के पास एक पहाड़ी पर माता श्यामा काली का मंदिर बनवाया और माता को दुखों से तारने तारने वाला जानकर माता को टारना माता पुकारने पुकारा जाने लगा। और जिस पहाड़ी पर यह मंदिर बनाया गया है उसे टारना पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। और मंदिर में जो मूर्ति है वो श्यामा काली माता की त्रिमुखी मूर्ति बनाई गई है, रखी गई है। आप कभी भी जब इस मंदिर में जाएंगे तो आप देखेंगे कि माता की जो मूर्ति है वो त्रिमुखी मूर्ति है। इसके अलावा बाद में इस मंदिर का सौंदर्यकरण भी करवाया गया था, वो करवाया गया था राजा बलवीर सिंह के द्वारा। इसके पीछे की कहानी ये है कि महाराजा रणजीत सिंह ने राजा बलबीर सिंह को एक किले में बंदी बनवाया था और जब वहाँ पर राजा बलबीर सेन उस किले में बंदी थे तो वो रोज़ माता से प्रार्थना करते थे कि अगर वो शीघ्र ही बाहर निकल जाएं, मंडी रियासत में सही सलामत पहुंच जाएं तो वो मंदिर का सौंदर्यकरण करवाएंगे। और माता के आशीर्वाद से कुछ समय बाद उन्हें वहाँ से छोड़ दिया गया था। और जब वह वापस आए थे मंडी रियासत में तो उन्होंने इसका सौंदर्यकरण करवाया था।
Who was the first lieutenant governor of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के पहले उपराज्यपाल कौन थे? तो ये थे मेजर जनरल हिम्मत सिंह। इसके अलावा यहाँ पे जो डिस्कशन हो रही है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर की बात हो रही है, उपराज्यपाल की बात हो रही है। अगर आपसे पूछें राज्यपाल कौन थे, गवर्नर कौन थे, वो थे एस चक्रवर्ती। और फर्स्ट वुमेन गवर्नर कौन थी, वो थी शीला कौल। और फर्स्ट चीफ सेक्रेटरी कौन थे हिमाचल प्रदेश के, वो थे K L Mehta. When was the Jamadar Lala awarded the Victoria Cross? Jamadar Lala को विक्टोरिया क्रॉस से कब नवाजा गया था? ये नवाजा गया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान, ड्यूरिंग फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। अच्छा, कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिएगा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब हुआ था, कब से कब हुआ था, और सेकंड वर्ल्ड वॉर कब से कब हुआ था। तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान विक्टोरिया क्रॉस प्राप्त करने वाले पहले भारतीय थे, वो थे जमादार लाला। इनका जन्म 20 अप्रैल 1876 को हिमाचल के कांगड़ा में हुआ था और प्रथम विश्व युद्ध के दौरान इकतालीसवें डोगरा भारतीय सेना में एक लांस नायक थे। और 21 जनवरी 1916 को मेसोपोटामिया यानी कि जो वर्तमान में इराक है, वहाँ पर हन्ना की पहली लड़ाई के दौरान इन्हें सबसे विशिष्ट बहादुरी के लिए विक्टोरिया क्रॉस से नवाजा गया था। In which district is the Khonkan sanctuary located? Khonkan अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो ये कुल्लू जिले में स्थित है Khonkan sanctuary. Peer Nigah Mela is celebrated at which place of district Una? Peer Nigah Mela जिला ऊना के किस स्थान पर मनाया जाता है? तो ऊना के बशोली में मनाया जाता है पीर निगाह मेला। How much concession in bus fare was announced by Chief Minister Jairam Thakur to women in Chamba on April 15, 2022, which has been approved by the Himachal Pradesh Cabinet? मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने 15 अप्रैल 2022 को चंबा में महिलाओं को बस में किराया में कितनी रियायत देने की घोषणा की थी, जिसे हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा मंजूरी दी गई है? तो 50% की रियायत दी गई थी और अब इसे जो है अप्रूव कर दिया गया है हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा। तो हाल ही में हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा कुछ घोषणाएं जो हैं, जो कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने 15 अप्रैल 2022 को हिमाचल दिवस के उपलक्ष्य पर चंबा में अनाउंसमेंट की थी, तो अब इन्हें अप्रूवल दे दिया है। जैसे कि महिलाओं को बस किराए में 50% की रियायत दी जाएगी। इसमें जो है, जो हमारी एचआरटीसी की बस हैं, जो कि सिर्फ हिमाचल प्रदेश के अंदर अंदर ही चलती हैं, यानी कि इंट्रा स्टेट बसें हैं और साधारण बसें हैं, उनमें महिला यात्रियों को किराए में 50% की रियायत दी जाएगी। ग्रामीण क्षेत्रों को निःशुल्क घरेलू जल पूर्ति सुविधा दी जाएगी और ये जो जल पूर्ति जल पूर्ति सुविधा है ये 1 मई 2022 से दी जाएगी, यानी कि 1 मई 2022 से आगे का जो आपका बिल है जीरो बिल आएगा अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं। इसके अलावा मंत्रिमंडल ने मुख्यमंत्री गृहिणी सुविधा योजना के लाभार्थियों को गैस कनेक्शन देने के समय दिए जाने वाले रिफिल के अतिरिक्त 2 निःशुल्क गैस सिलेंडर उपलब्ध कराने की अनुमति भी प्रदान की है।
Who is the author of the book Capacity Building of Artisans for the Sustainability of Traditional Chamba Embroidery? Capacity Building of Artisan for the Sustainability of Traditional Chamba Embroidery पुस्तक की लेखिका कौन है? तो ये है डॉक्टर रोहिणी अरोरा। काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है ये, क्योंकि चंबा एम्ब्रॉयडरी पर बुक लिखी गई है और हाल ही में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा लॉन्च की गई है। तो इस बुक की जो लेखिका है वो है doctor Rohini Arora. Who has become the first Indian mountaineer to scale four peaks having the heights of more than 8,000 meters in less than a month? एक महीने से भी कम समय में 8000 मीटर से अधिक की ऊंचाई वाली चार चोटियों को फतेह करने वाली पहली भारतीय पर्वतारोही कौन बन गई हैं? तो कौन है ये? ये हम डिस्कस भी कर चुके हैं। ये हैं सोलन की बलजीत कौर। तो बलजीत कौर एक सीजन में एक महीने से भी कम समय में 8000 मीटर से अधिक की ऊंचाई वाली चार चोटियों को फतेह करने वाली पहली भारतीय पर्वतारोही बन गई हैं। इन्होंने माउंट लोहत्से, जिसकी हाइट है 8516 मीटर, माउंट अन्नपूर्णा जिसकी हाइट है 8091 मीटर, माउंट कंचनजंगा जिसकी हाइट है 8586 मीटर और माउंट एवरेस्ट जिसकी हाइट है 8849 मीटर, इन चार चोटियों को फतेह किया है और एक महीने से भी कम समय में किया है। इसके अलावा बलजीत कौर 2021 में नेपाल में स्थित पुमोरी चोटी जिसकी हाइट है 7161 मीटर सफलतापूर्वक फतेह करने वाली पहली भारतीय पर्वतारोही भी बनी थी। और जो बलजीत कौर हैं सोलन जिले की पंजरोल गांव की रहने वाली हैं और इनके पिता का नाम है अमरीक सिंह जो कि एचआरटीसी में बस ड्राइवर हैं। What did the Prime Minister Shri Narendra Modi present to Prime Minister of Nepal Sher Bahadur Deuba in New Delhi? प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में नेपाल के प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा को क्या चीज़ भेंट की? देखिए, जो नेपाल के प्राइम मिनिस्टर हैं शेर बहादुर देउबा, वो भारत के दौरे पर आए थे, तो वहाँ पर जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री हैं श्री नरेंद्र मोदी, उन्होंने उन्हें कांगड़ा पेंटिंग भेंट की। तो नेपाल के प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल की कांगड़ा पेंटिंग भेंट की। ये वो कांगड़ा पेंटिंग है जो कि भेंट की गई और इस पेंटिंग का नाम है श्रावण और इस पेंटिंग में राधा कृष्ण की के प्रेम जो है माधुरी का चित्रण किया गया है। ये थी हमारी डिस्कशन और अगर आपको इस सेशन की PDF चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम पर सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इस सेशन की PDF प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम इन पे फॉलो कर सकते हैं। So thanks for watching video, do like, share and subscribe my channel.